नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज है 17 फरवरी का दिन और 17 फरवरी के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते हैं उन सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को आज के वीडियो में हम कवर करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे जो कि हमारा dailycurrentaffairs पर आधारित है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा तथा इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा इसी तरह के इम्पॉर्टेंट डेली के करंट अफेयर्स के वीडियो को पाने के लिए। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न हमारा है, विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम का निर्माण कहाँ किया जा रहा है जिसका उद्घाटन अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा किया जाएगा? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो विश्व का जो सबसे बड़ा स्टेडियम है इसका निर्माण किया जा रहा है गुजरात के मोटेरा नामक जगह पे, यानी जो ऑप्शन सी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। गुजरात में एक जगह है मोटेरा, आप इसे याद रखिएगा, गुजरात में एक जगह है मोटेरा, यहीं पे विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम बनाया गया है तथा इस स्टेडियम का नाम क्या रखा गया है? तो इस स्टेडियम को नाम दिया गया है सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इस स्टेडियम को नाम क्या दिया गया है? तो सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम। तथा ये जो क्रिकेट स्टेडियम है यह गुजरात के मोटेरा में बनाया गया है जो कि विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तथा इसी क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया जाएगा फरवरी के अंतिम सप्ताह में, जो यूएसए के प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा। तो ऑप्शन जो सी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। जो विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है इसका निर्माण किया गया है गुजरात के मोटेरा नामक जगह पे तथा इस स्टेडियम का नाम क्या है? तो सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम। तथा इसका उद्घाटन कौन करेगा? तो अमेरिका के प्रेजेंट टाइम में जो प्रेसिडेंट हैं, राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप। तो आप इसे याद रखिएगा। एक चीज़ और आप याद रख सकते हैं, गुजरात में ही विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा भी स्थापित की गई है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, गुजरात राज्य में ही विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है जिसका नाम है यूनिटी, स्टैचू ऑफ यूनिटी। तो ये भी कहाँ पे है? तो यह भी सरदार पटेल की प्रतिमा है, स्टैचू ऑफ यूनिटी, तथा यह भी गुजरात राज्य में स्थित है। तथा इसकी टोटल ऊंचाई कितनी है? तो 182 मीटर। तो दोनों आपको याद रखना है। पहला क्या याद आपको याद रखना है कि गुजरात राज्य में ही विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया गया है तथा इस क्रिकेट स्टेडियम का नाम है सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम तथा इस क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया जाएगा अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा। इसके साथ ही गुजरात राज्य में विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा भी स्थापित की गई है तथा इस प्रतिमा का नाम है स्टैचू ऑफ यूनिटी। तथा स्टैचू ऑफ यूनिटी किसकी प्रतिमा है? तो सरदार पटेल जी की प्रतिमा है तथा इसकी कुल ऊंचाई है एक मीटर। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है पहले प्रश्न से रिलेटेड। अगला हमारा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नागरिकता संशोधन कानून यानी कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, इसके खिलाफ हाल ही में प्रस्ताव पास करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो सी ए ए यानी कि जो हमारा नागरिकता संशोधन कानून है, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, इसके खिलाफ प्रस्ताव पास करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरी की यहाँ पे बात हो रही है, तो कौन बना है? तो पुडुचेरी इसका राइट आंसर है, ऑप्शन ए। पुडुचेरी भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरी बन गया है, जिसने नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ अपने यहाँ प्रस्ताव पास किया है। तो आप इसे याद रखिएगा। वहीं अगर यहाँ पे बात की जाती है राज्य की यानी कि स्टेट की, तो पहला राज्य कौन था जिसने सी ए ए यानी कि नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रस्ताव पास किया था? तो केरल। तो आपको दोनों याद रखना है। अगर राज्य पूछे तो केरल आंसर हो जाएगा, अगर केंद्र शासित प्रदेश पूछे तो पुदुचेरी आपका आंसर हो जाएगा नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रस्ताव पास करने में। तो दोनों आपको याद रखना है। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न हमारा आज का है, भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो भारत में जो है राष्ट्रीय महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 13 फरवरी के दिन, यानी जो ऑप्शन डी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। प्रतिवर्ष 13 फरवरी के दिन भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। तथा यह जो राष्ट्रीय महिला दिवस है भारत में सरोजनी नायडू के जन्म दिवस के अवसर पे मनाया जाता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, सरोजनी नायडू के जन्म दिवस के अवसर पे प्रतिवर्ष 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा। वहीं अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि विश्व महिला दिवस कब मनाया जाता है, यानी कि जो वर्ल्ड वीमेन डे है ये कब मनाया जाता है, तो विश्व महिला दिवस प्रतिवर्ष 8 मार्च के दिन मनाया जाता है। तो आपको दोनों याद रखना है, 8 मार्च के दिन विश्व महिला दिवस और 13 फरवरी के दिन राष्ट्रीय महिला दिवस। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस दिन प्रत्येक वर्ष विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो प्रतिवर्ष विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? तो 13 फरवरी इसका राइट आंसर है। प्रतिवर्ष 13 फरवरी के दिन विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है। तथा इस वर्ष की इसकी थीम क्या रखी गई है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस वर्ष विश्व रेडियो दिवस की थीम रखी गई है रेडियो और विविधता। तो आप नोट डाउन कर लीजिएगा, इस वर्ष की थीम है इसकी रेडियो और विविधता। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा प्रतिवर्ष 13 फरवरी के दिन विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है तथा इस वर्ष की इसकी थीम है रेडियो और विविधता। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर क्या रखा है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न।
तो हाल ही में केंद्र सरकार ने प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर रख दिया है सुषमा स्वराज भवन, यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदल के कर दिया गया है सुषमा स्वराज भवन। तो ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। अब यह सुषमा स्वराज जी के नाम पर इसका नामकरण किया गया है। तो आइए बात कर लेते हैं सुषमा स्वराज के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, हाल ही में सुषमा स्वराज जी का निधन हो गया था तथा ये हमारे देश की पूर्व विदेश मंत्री थी। तो आप इन्हें याद रखिएगा, हमारे देश की ये पूर्व विदेश मंत्री थी जिनका हाल ही में निधन हो गया। तथा इनसे जुड़े दो तीन पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। तो सुषमा स्वराज से रिलेटेड पहला पॉइंट क्या है कि ये हमारे देश की पूर्व विदेश मंत्री थी। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या है कि ये जो सुषमा स्वराज जी थी ये 25 वर्ष की उम्र में भारत की सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री बनी थी। आप इसे याद देखिएगा, 25 वर्ष की कम आयु में भारत की सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री बनी थी सुषमा स्वराज। इसके बाद तीसरा पॉइंट क्या है कि जो सुषमा स्वराज जी थी ये दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी। तो आप इसे याद रखिएगा, दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री बनने का गौरव भी सुषमा स्वराज जी को प्राप्त था। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। और इसके साथ अगर इनके हम जन्म तिथि की बात करें तो सुषमा स्वराज जी का जन्म हुआ था 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है इस प्रश्न से रिलेटेड। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने किस भारतीय हॉकी खिलाड़ी को 2019 का सर्वश्रेष्ठ हॉकी खिलाड़ी चुना है? Super important. तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने मनप्रीत सिंह को, यानी जो ऑप्शन ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, भारतीय हॉकी खिलाड़ी है मनप्रीत सिंह, इन्हीं को 2019 के लिए सर्वश्रेष्ठ हॉकी खिलाड़ी चुना गया है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के द्वारा। तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। तथा यह खिताब पाने वाले मनप्रीत सिंह भारत के पहले हॉकी खिलाड़ी हैं। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यह खिताब पाने वाले भारत के पहले हॉकी खिलाड़ी भी बन गए हैं मनप्रीत सिंह। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किसे एयर इंडिया का चेयरमैन व मैनेजिंग डायरेक्टर यानी कि सीएमडी नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में एयर इंडिया का सीएमडी यानी कि चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर किसे बनाया गया है? तो हाल ही में एयर इंडिया के सीएमडी बने हैं राजीव बंसल, यानी ऑप्शन जो सी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। हाल ही में राजीव बंसल को एयर इंडिया का सीएमडी यानी कि चेयरमैन व मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। तथा राजीव बंसल को अश्वनी लोहानी की जगह, इसकी जगह तो अश्वनी लोहानी की जगह नया सीएमडी बनाया गया है किसको? तो राजीव बंसल को। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इससे पहले एयर इंडिया के सीएमडी कौन थे? तो अश्वनी लोहानी थे। अब इनकी जगह राजीव बंसल को एयर इंडिया का नया सीएमडी बनाया गया है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा जारी घोषणा के अनुसार जो नया एक रुपये का नोट जारी किया जाएगा उस पर किसके हस्ताक्षर होंगे? सुपर इंपॉर्टेंट। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने घोषणा की है कि जो एक रुपए का नया नोट जारी किया जाएगा उस एक रुपए के नए नोट पे वित्त सचिव के हस्ताक्षर होंगे। तो ऑप्शन जो बी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। प्रेजेंट टाइम में हमारे वित्त सचिव हैं अतनु चक्रवर्ती, आप याद देखिएगा प्रेजेंट टाइम में हमारे वित्त सचिव हैं अतनु चक्रवर्ती तथा इन्हीं का सिग्नेचर होगा एक रुपए के नए नोट पर हिंदी व इंग्लिश दोनों भाषाओं में। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तथा एक रुपए के ऊपर के जितने भी नोट होते हैं उस पर किसका हस्ताक्षर होता है? तो उस पर आरबीआई के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है। तो दोनों आपको याद रखना है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, डब्ल्यू एच ओ द्वारा कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम क्या रखा गया है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कोरोना वायरस का जो आधिकारिक नाम है वह रखा गया कोविड नाइन्टीन, यानी ऑप्शन जो सी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कोरोना वायरस का नया नाम रखा है कोविड नाइन्टीन। इसमें सी ओ का मतलब आपका हो गया कोरोना, वी का मतलब आपका हो गया वायरस और डी का मतलब हो गया आपका डिजीज, यानी कि कोरोना वायरस डिजीज नाइन्टीन इसका नया नाम है कोरोना वायरस का। तो इसे आप याद रखिएगा। तथा यह जो नामकरण है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किया गया है। अब यह नामकरण डब्ल्यू एच ओ ने किया है, तो ये बात कर लेते हैं डब्ल्यू एच ओ के बारे में। सबसे पहले इसका हेडक्वार्टर, तो डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर प्रेजेंट टाइम में जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड के शहर जिनेवा में डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है। तथा इसके प्रेजेंट टाइम में मुखिया हैं टेड्रोस अधोनोम, ये नाम आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो टेड्रोस अधोनोम, टेड्रोस अधोनोम जो हैं ये प्रेजेंट टाइम में मुखिया हैं डब्ल्यू एच ओ के तथा 1948 में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी। तो इतनी चीज़ें आप जरूर याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने स्टेप विथ रिफ्यूजी अभियान आरंभ किया है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो हाल ही में स्टेप विथ रिफ्यूजी जो अभियान है यह लॉन्च किया गया है U N H C R यानी कि United Nation human right commission के द्वारा। किसके द्वारा? तो यूनाइटेड नेशन ह्यूमन कमिश्नर क्या होता है, जो ह्यूमन कमिश्नर फॉर रिफ्यूजीज है, आप ऐसे याद रखिएगा U N H C R यानी कि यूनाइटेड नेशन, सॉरी यहाँ पे हाई होगा, तो United Nation high commissioner for refugees जो यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है, इसी के द्वारा स्टेप विथ रिफ्यूजी नाम से एक अभियान आरंभ किया गया है। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। अब U N H C R ने यह अभियान लॉन्च किया है, तो ये बात कर लेते हैं U N H C R के बारे में। सबसे पहले इसका फुल नेम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो United Nation हाई कमिश-, कमिश्नर फॉर रिफ्यूजी इसका पूरा नाम है। इसकी स्थापना की गई थी 1950। एक्चुअल डेट इसकी है 14 दिसंबर 1950। तथा इसके प्रेजेंट टाइम में मुखिया है फिलिपो ग्रांडी। कौन है? तो इसके प्रेजेंट टाइम में मुखिया हैं फिलिपो ग्रांडी, तो इसे आप याद रखिएगा। तथा U N H C R का हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में। अगला प्रश्न हमारा है, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री का क्या नाम है जिन्होंने अपने दल जिसका नाम है झारखंड विकास मोर्चा का विलय भाजपा में करने की आधिकारिक घोषणा की है? सुपर इंपॉर्टेंट। तो बाबूलाल मरांडी इसका राइट आंसर है। बाबूलाल मरांडी जो कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, इन्होंने आधिकारिक रूप से घोषणा की है कि उनकी जो पार्टी है झारखंड विकास मोर्चा, वह 17 फरवरी के दिन यानी कि 17 फरवरी के दिन आधिकारिक रूप से भाजपा में मिल जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, बाबूलाल मरांडी की पार्टी का नाम है झारखंड विकास मोर्चा, जिसका विलय 17 फरवरी को भाजपा में किया जाएगा। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। आज का हमारा लास्ट प्रश्न है, किस राज्य द्वारा घटते भूजल स्तर में सुधार के लिए भूजल संरक्षण विधेयक 2020 को मंजूरी प्रदान की गई है? तो हाल ही में भूजल संरक्षण विधेयक 2020 को मंजूरी प्रदान की गई है उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा। तो ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। भूजल स्तर यानी कि ग्राउंड वाटर को सुरक्षा प्रदान करने के लिए, ग्राउंड वाटर में बढ़ोतरी करने के लिए, ग्राउंड वाटर की कमी को रोकने के लिए एक जो विधेयक लाया गया है, उस विधेयक को मतलब जो जल संरक्षण विधेयक है इसको हाल ही में पास कर दिया गया है उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा। तो ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। तथा इस विधेयक के अंतर्गत यह बताया गया है कि यदि कोई व्यक्ति, आप याद देखिएगा, इस विधेयक के अंतर्गत जो भूजल संरक्षण विधेयक 2020 है, इस विधेयक के अंतर्गत उत्तर प्रदेश की सरकार ने बताया है कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, अगर वह 300 स्क्वायर फीट यानी कि वर्ग मीटर, आप इसे याद देखिएगा 300 वर्ग मीटर यहाँ पे होगा, तो अगर कोई व्यक्ति है अगर वह 300 वर्ग मीटर से बड़े घर का निर्माण करता है तथा इस बड़े घर के निर्माण के लिए समरसीबल, आप ऐसा याद देखिएगा जो सबमर्सिबल पंप होते हैं उनको लगाता है, तो इसके लिए वह व्यक्ति जो वर्षा का जल होगा, वर्षा के जल के नियंत्रण मतलब संरक्षण के लिए उपाय करेगा। तो इसे आप याद देखिएगा, इसमें बताया गया है कि मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है वो अगर 300 वर्ग मीटर से अधिक का घर बनाता है तथा वह घर बनाने के लिए सबमर्सिबल पंप को अपने यहाँ लगाता है, तो उस व्यक्ति को वर्षा जल संचयन करने के लिए एक सिस्टम की स्थापना अपने घर में करनी पड़ेगी। अगर वह वर्षा जल संचयन के सिस्टम को नहीं लगाता अपने घर में तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस संरक मतलब इस संरक्षण विधेयक में बताया गया है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा। तो आप इसे याद देखिएगा, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं प्रेजेंट टाइम में योगी आदित्यनाथ और आनंदीबेन पटेल यहाँ के प्रेजेंट टाइम में गवर्नर हैं। तो यहाँ पे हमने दोस्तों टोटल बारह सबसे बेहतरीन करंट अफेयर्स के प्रश्नों को कवर कर लिया है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.